Hello friends, welcome you all on YouTube channel smart exam preparation. मैं dr. Satyendra tripathi। दोस्तों आपको बता दूं कि आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी phd करना चाहते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम phd admission के बारे में बात करने वाले हैं। एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी के द्वारा phd admission के लिए नोटिफिकेशन आया हुआ है, उसके बारे में अभी डिटेल में बात करेंगे हम लोग। उसके पहले एक इंपॉर्टेंट बात और बता दें कि अभी रिसेंट में डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के द्वारा phd admission के लिए नोटिफिकेशन आए हुए हैं और वहाँ पे जो है phd के लिए अप्लाई करने के लिए, phd admission के लिए जो है अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट अभी भी अवेलेबल है। तो यदि आप उन यूनिवर्सिटीज़ के बारे में डिटेल जानना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड कई सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल हैं। यदि आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के पेज या फिर चैनल के प्ले लिस्ट से जा करके उन सारे वीडियोस को देख सकते हैं, या कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो है उन सारे वीडियोस की लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप उन सारे वीडियोस को देख सकेंगे। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग चलते हैं इस यूनिवर्सिटी के बारे में जो है phd admission के बारे में डिटेल में देखते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे जो है कौन कौन से सब्जेक्ट में यहाँ पे अप्लाई किया जा सकता है, जिससे कि आपको ये पता चल सके कि आपके काम का ये वीडियो है या फिर नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है PhD seat matrix academic year 2022-23 के लिए, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले जैसा कि आप देख सकते हैं दिया है स्कूल, उसके बाद डिपार्टमेंट, उसके बाद कैटेगरीज दिया हुआ है, टोटल सीट दिया है, name of faculty and vacancy दिया हुआ है, आ, उसके बाद जो है फैकल्टी स्पेशलाइजेशन। तो दोस्तों इसमें आप अपना सब्जेक्ट देख लें। इसमें आ, मैं डिपार्टमेंट का नाम बोलते जाता हूँ, बाकी आप देख लें कि आपके सब्जेक्ट में सीट अवेलेबल है या फिर नहीं है, आपके कैटेगरी में सीट अवेलेबल है कि नहीं है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई करना। और टोटल सीट्स आप देखते जाएँ जो है इसमें। जैसा कि फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग डिपार्टमेंट में देखें तो PhD in life sciences दिया है, PhD in applied chemistry, उसके बाद जो है PhD in environmental and sustainable development, उसके बाद जो है PhD in comparative literature, उसके बाद PhD in Hindi, PhD in English, PhD in German studies, उसके बाद जो है PhD in Gujarati, PhD in Chinese, PhD in security studies, PhD in strategic technologies and national security, उसके बाद जो है PhD in education, then PhD in chemical sciences, PhD in international politics, PhD in sociology, उसके बाद PhD in studies in science, technology and innovation policy, PhD in social management, PhD in Gandhian thought and peace studies, PhD in economics, PhD in diaspora studies, ठीक है। इस तरह से देख सकते हैं ये uh, इतने सारे जो हैं डिफरेंट डिफरेंट ये डिपार्टमेंट में ये phd के लिए यहाँ पे आया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे टोटल phd वैकेंसी की बात करें तो इसके आगे आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अकॉर्डिंग और टोटल भी यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि आखिर जो है किस यूनिवर्सिटी का ये phd notification है, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग देखते हैं। फ्रेंड्स जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे जो है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात का ये जो है phd admission notification है, ये यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है।
ये दिया हुआ है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात जो है इनवाइट करता है पी ये एडमिशन के लिए जो PhD प्रोग्राम के लिए एकेडमिक ईयर 2022-23 के लिए, ठीक है। सभी एलिजिबल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे आप इस लिंक के थ्रू जाकर के अप्लाई कर सकते हैं, जैसा कि दिया है C U G A D M dot Samarth dot edu dot in, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से जाकर के जो है ये लिंक जैसा कि दिया है यहाँ से अप्लाई किया जा सकता है। उसके बाद जो है यहाँ पे बात करें हम लोग एलिजिबिलिटी की, तो जैसा कि दिया है कि मास्टर डिग्री आपका जो है 55% मार्क्स के साथ जो है होना चाहिए। और इसमें आगे फिर बात की गई है 5% रिलैक्सेशन की, मतलब 55% के जगह पे 50% जो है जिनका रहे तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन किसके केस में, तो यहाँ पे जो है दिया हुआ है ये कैटेगरी की बात की गई है, एससी या फिर एसटी या फिर ओबीसी, नॉन क्रीमीलेयर और differently abled and other category of candidate as per government of India norms, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप देख लें, यदि आप पे यहाँ पे रिलैक्सेशन की बात अप्लाई होती है तो आप अच्छे से इसको देख लें एक बार जो है, ठीक है। अब फ्रेंड आगे जो है जो इंपॉर्टेंट हमारे अकॉर्डिंग यहाँ पे पॉइंट है, केवल मैं उन्हीं को फोकस कर रहा हूँ। अभी हम लोग यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी चल के देखेंगे कि कहाँ से जाकर के आप इस PhD नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, ठीक है। इसमें जो हमारे अकॉर्डिंग इंपॉर्टेंट बातें हैं उसको मैं केवल आपको बता रहा हूँ। फ्रेंड्स जैसे कि फोर्थ नंबर पे देख सकते हैं दिया है प्रिय ये प्रोग्राम वाइज इनटेक और faculty wise specialization is available on web web on the website, जो कि ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं। फिर आगे यहाँ पे देखें सर दिया है schedule of PhD admission process, तो यहाँ पे दिया है duration of online registration and submission of application form for PhD program. तो ये डेट दिया है हुआ है 19 अक्टूबर 2022 से 10 नवंबर 2022, ठीक है। इसके बीच में आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, सबमिशन कर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म का जो है, ठीक है। और आगे फिर जैसा दिया है वेन्यू, एंट्रेंस टेस्ट और इंटरव्यू की यदि बात करें तो जैसा कि दिया हुआ है यहाँ पे the PhD entrance test and interview will be held at CUG 29 and 30 campus in Gandhinagar, ठीक है। तो ये यहाँ पे दिया हुआ है एंट्रेंस टेस्ट और इंटरव्यू के लिए वेन्यू जो है। उसके बाद ड्यूरेशन की बात करें एंट्रेंस टेस्ट की तो ये टू आवर्स का होगा, ठीक है, दो घंटे का ये रिटर्न जैसा कि दिया है रिटन टेस्ट, और thirty minutes for writing of research proposal, ठीक है, रिसर्च प्रपोजल के लिए थर्टी मिनट्स। फिर आगे बात करें तो पैटर्न ऑफ एंट्रेंस टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे दिया है कि hundred marks MCQ consisting of research methodology and subject domain, मतलब ये हंड्रेड मार्क्स का जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा जो कि रिसर्च मेथोडोलॉजी और सब्जेक्ट डोमेन का जो है ये रहेगा। मतलब जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई करोगे उस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे और रिसर्च मेथोडोलॉजी का क्वेश्चन इसमें रहेगा। अब सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें तो जैसा कि आगे दिया है a weightage of seventy percent for the entrance test and thirty percent to the performance in interview और वाइवा वोसे शैल बी गिवन। यहाँ पे बात करें थी हम लोग तो जैसा दिया है कि एंट्रेंस टेस्ट पे जो है सेवेंटी परसेंट ये वेटेज दिया जाएगा और थर्टी परसेंट जो है आपके इंटरव्यू या फिर वाइवा वोसे परफॉर्मेंस पे रहेगा। फिर डेट ऑफ एंट्रेंस टेस्ट और इंटरव्यू और वाइवा वोसे की बात करें तो जैसा दिया है ये बात बाद में जो है नोटिफाई किया जाएगा।
इसके बाद आगे बात की गई है, the selection for admission shall be based on the marks secured in entrance test, entrance test and performance in the interview. The merit list will be prepared accordingly. जैसा कि दिया है, सिलेक्शन की बात करें थी हम लोग ये एडमिशन के लिए, तो ये uh, होगा किसके आधार पे, तो एंट्रेंस टेस्ट और आपका इंटरव्यू में जो परफॉर्मेंस रहेगा उसके मेरिट, uh, मतलब ये ओवरऑल इसके मेरिट के आधार पे जो है ये मतलब मेरिट लिस्ट जो है उसके अकॉर्डिंग प्रिपेयर की जाएगी। फ्रेंड्स, फिर आगे दिया जैसा कि आप देख सकते हैं, the C U G entrance test be made mandatory for all candidates providing level playing field for all aspirants to compete. No exemption will be granted to UGC NET including JRF or UGC CSIR NET including JRF or SLET or GATE teacher fellowship holder or those who have completed an MPhil program for the written entrance test. The CUG entrance exam is mandatory for all candidates. दोस्तों यहाँ पे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात दी गई है, जैसा कि आप देख सकते हैं दिया हुआ है कि ये CUG entrance test की बात करें तो सभी कैंडिडेट के लिए जो है मैंडेटरी है, चाहे आप जैसा कि दिया है कि यहाँ पे no exemption will be granted, कि एग्जम्पशन आपको नहीं दिया जाएगा, चाहे आप UGC NET including JRF या UGC CSIR NET including JRF और स्लेट और गेट, ये जो भी यहाँ पे क्राइटेरिया दिया है आप भले फुलफिल करते हो, लेकिन यहाँ पे जैसा दिया है ये मैंडेटरी मैंडेटरी है जो CUG entrance test है, ठीक है, उनको सबको मतलब सारे कैंडिडेट्स के लिए मैंडेटरी है, देना है। फिर आगे यहाँ पे फ्रेंड बात करें यदि हम लोग तो ये एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं जैसा कि दिया हुआ है। ये एप्लीकेशन फ़ी में जैसे कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, यहाँ पे जनरल या फिर ओबीसी, एनसीएल और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ये वन थाउजेंड रुपीज़ जो है एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। एससी और एसटी और ट्रांस ट्रांसजेंडर की बात करें तो ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो है रखी गई है। और थर्ड नंबर पे दिया है person with disabilities P W D के केस में जो है नो एप्लीकेबल, मतलब यहाँ इनके केस में जो है फ़ी नहीं रखी गई है। फिर आगे बात की है, all eligible candidates will be required to pay a non refundable application fee plus transaction charges and taxes as applicable with the application form online. तो ये अप्लाई रहेगा सब पे जैसा कि दिया हुआ है। फिर यहाँ पे ये इम्पोर्टेंट बात दी गई है जैसा कि आप देख सकते हैं, प्लीज़ कीप ट्वेल्व ट्वेल्व नंबर पे जैसा कि आप देख सकते हैं, इलेवन पे भी एक इंपॉर्टेंट बात दी गई है जैसा दिया है, candidate are advise to take a print of final submission page by clicking on the print option for their further reference. ये कैंडिडेट को जो है एडवाइस किया जाता है कि जो फाइनल सबमिशन पेज होगा वो उसको जो है आप क्लिक करके और उसका प्रिंट ले लें फर्दर रेफरेंस के लिए। फिर ट्वेल्व नंबर पे जैसा कि देख सकते हैं दिया हुआ है कि please keep track of the university website, university की वेबसाइट जैसा दिया दिया है W W W dot C U G dot A C dot in जो है रेगुलरली। तो दोस्तों इस वेबसाइट को जो आप रेगुलरली चेक करते रहें जिससे कि आपको PhD से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन आए इस पर अपडेट हो आप उससे अपडेट रह सकें। फिर आगे बात किया गया है दो no separate information will be given to individual applicants, अलग से जो है कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाएगी इंडिविजुअल एप्लीकेंट्स को जो है।
और फिर आगे बात की गई फ्रेंड्स है कि थर्टीन नंबर पे आप देख सकते हो दिया है the number of seats for the research program are subject to change as per the availability of supervisor, specialization and facilities available in the university, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों आगे इसमें जैसा कि देख सकते हैं ये दिया है ये mail email for any issues, यदि आपको किसी तरह का कोई प्रॉब्लम आता है तो यहाँ पे मेल भी कर सकते हो, जैसा दिया है admission at the rate C U G dot A C dot in पे जो है, और कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया है, ठीक है। तो किसी तरह की यदि कोई आपको आ, कोई जैसे इशू आता है तो उस केस में आप जो यहाँ पे आ, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। दोस्तों अब हम चलते हैं यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर और देखते हैं कि कहाँ से इस PhD नोटिफिकेशन को जाकर के आप देख सकते हो। फ्रेंड्स जैसा कि देख सकते हैं अभी हम लोग यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे हैं। इसकी वेबसाइट जो है C U G dot A C dot in जो इसकी वेबसाइट है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस पर जब आप नीचे आएंगे फ्रेंड तो नीचे आकर के जैसे देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है एडमिशन 2022-23। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आगे जाकर के जो है डिटेल्स में आप देख सकते हैं, ये जैसी बात की गई है यहाँ पे देख सकते हैं कि PhD admission 2022-23, इस पर जब क्लिक करेंगे तो फिर जो है आप आगे यहाँ से डिटेल देख सकेंगे। जैसा कि ये देख सकते हैं ये दिया हुआ है, पहले सबसे पहले दिया है यहाँ पे online link for PhD 2022-23 admission, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करके जो है ऑनलाइन लिंक आप यहाँ से लिंक पे जा सकते हैं। फिर उसके बाद दिया है general instruction for PhD admission 2022-23, click here. तो यहाँ पे जो जनरल इंस्ट्रक्शन दिया है PhD admission 2022-23 के लिए, यहाँ से देख सकते हैं, जो कि अभी हम लोगों ने देखा जो नोटिफिकेशन की बात कर रहे थे हम लोग, ठीक है। तो ये जनरल इंस्ट्रक्शंस में सारे दिए हुए हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं जनरल इंस्ट्रक्शंस जो है। अब आगे बात ये है PhD final intake academic year 2022-23, ठीक है। PhD final intake AY 2022-23 करके दिया है, तो इस पर क्लिक करके जो है यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, ये कि किस सब्जेक्ट में सीट कितनी है, ये सारे चीज़ें। और आगे फिर दोस्तों यहाँ पे दिया है सिलेबस की बात करें, जैसा दिया है आगे, ठीक है, देख सकते हैं ये PhD entrance test syllabus, ठीक है। किसी एक का एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं, जैसे PhD in chemical sciences का आ, देख सक देख लेते हैं, ठीक है। इस पर आप क्लिक करके आ, देख सकते हैं, ठीक है। फ्रेंड्स तक देख सकते हैं ये इसका सिलेबस जो है school of chemical sciences syllabus for PhD chemical sciences entrance examination 2022-23 करके दिया है। रिसर्च मेथोडोलॉजी के लिए यहाँ पे जैसा कि दिया है, फिर केमिस्ट्री के लिए यहाँ पे दिया है, तो इसमें फिजिकल केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री ऐसे करके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ये सारा दिया हुआ है। तो आप ऐसे आप देख सकते हैं, ठीक है। आ, ये सारा एक बार जो है आप पढ़ लें अपने अकॉर्डिंग जो है, ठीक है। फ्रेंड्स ऐसे ऐसी जो है आप अपने सब्जेक्ट का भी जैसा कि जो अवेलेबल यहाँ पे सिलेबस है उसको आप जा करके देख सकते हैं।
फ्रेंड्स, इस तरह से उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। दोस्तों, यदि आपको आज का वीडियो यूजफुल इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेटिव लगा हो, जरूर से वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बेनिफिट मिल सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन्फॉर्मेशन मिल सके। और फ्रेंड्स, यदि आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम हो, यदि आपको लगता हो कि ये चैनल आपके लिए यूजफुल इन्फॉर्मेटिव हो सकता है, तो चाहे तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं इस तरह के अपडेट से अपडेट रहने के लिए। और दोस्तों, यदि आप PhD Entrance Exam की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर नेट SET स्लेट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो उससे रिलेटेड कई सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है। तो आप उन वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के पेज या चैनल के प्ले लिस्ट से जाकर के देख सकते हैं, या कोशिश करेंगे कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो उन सारे वीडियोज़ की लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, जिससे कि आप उन सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम लोग किसी अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। एक, एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता देते हैं कि आप खुद से भी जो है इस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाकर के सारे डिटेल्स जो भी आपको प्रोवाइड किए किए गए PhD admission से रिलेटेड, दोस्तों जो भी अवेलेबल है PhD admission से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन इस वेबसाइट पे, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे आप खुद से भी जो जाकर के चेक कर लें, वेरीफाई कर लें, तभी इस इन्फॉर्मेशन को एक्सेप्ट करें और तभी आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करें, अदरवाइज ना करें, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इतना पेशेंस के साथ जो है आज का वीडियो वॉच करने के लिए thank thank you so much friends.